जय हिंद साथियों। तो SSC GD constable की नई भर्ती को लेकर आप लोगों के मन में बहुत डाउट है कि नई भर्ती कब तक आएगी और बहुत सारी वीडियो भी शायद आपने देख ली होगी कि अस्सी हज़ार प्लस वैकेंसी आ रही है, कोई कह रहा है पचासी हज़ार आ रही है। तो अभी तक का ऑफिशियल डेटा क्या है उसके बारे में बात करेंगे, कब तक वैकेंसी आएगी। और ये एक नोटिस आप लोगों ने शायद देख लिया होगा, बहुत सारे लोग इस नोटिस के बारे में पूछ रहे थे कि ये नोटिस सही है या फिर गलत है, क्योंकि नोटिस किसी ने टेलीग्राम पर भेजा था। तो इस नोटिस के बारे में हम बात कर लेंगे और अभी तक का ऑफिशियल अपडेट क्या है वो मैं आज की इस वीडियो में बताऊंगा। वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा एंड चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर ज़रूर क्लिक कर लीजिएगा। जो भी रियल जानकारी होगी आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगी, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यहाँ पर देखिए, सबसे पहले हम बात करें इस बार की भर्ती के बारे में, SSC GD भर्ती 2023। देखिए, सबसे पहले मैंने एक आरटीआई लगाया था, तो उस आरटीआई के अकॉर्डिंग ऑफिशियल अपडेट क्या है वो मैं बता देता हूँ। उसके बाद हम बात करेंगे इस नोटिस का कि ये नोटिस रियल है या फिर फेक है। ये नोटिस अर्थात सही है तो बत्तीस हज़ार ये वैकेंसी कब तक जारी होगी। तो यहाँ पर देखिए, ये आरटीआई का जवाब है जो कि 5 जून को ही ये आरटीआई का जवाब आ गया था। तो ये जो डेटा है आरटीआई का ये 5 जून तक का था। इसमें बताया गया था कि SSC GD constable की जो वैकेंसी अभी तक इंटीमेट की गई है, टोटल यहाँ पर दे सकते हैं 10,220 वैकेंसी को एसएससी को दिया गया है नोडल फोर्स के द्वारा कि आप इतनी पदों पर vacancy SSC GD constable examination 2024 के लिए निकाल सकते हैं। जबकि आरटीआई में बताया गया था कि SSC GD constable vacancy 2023 की भर्ती ऑलरेडी निकाल दी गई है, जिसमें पचास हज़ार एक सौ सत्तासी पोस्ट थे। तो 2023 का तो उन्होंने बता दिया था कि ऑलरेडी हम निकाल चुके हैं। अब अगर 2024 में वैकेंसी आती है तो उन्होंने बताया है कि ऑफिशियल डेटा, ये यहाँ पर मैं ये अभी तक का ऑफिशियल डेटा बता रहा हूँ क्योंकि नीचे वैकेंसी देख सकते थे जो बताई गई है 1714 सीपीओ में और टोटल इतनी ही वैकेंसी आई है अभी तक नोटिफिकेशन में, आप जाकर देख सकते हैं सीपीओ एसआई 2023 का। जबकि देखिए यहाँ पर बताया गया था कि जीडी की भर्ती 24 में आएगी और अभी तक 10,000 वैकेंसी अप्रूव की गई है। तो क्या 10,000 वैकेंसी आएगी? जी नहीं फ्रेंड्स, ये 5 जून तक अप्रूव की गई थी और वैकेंसी तो आपको पता होगा कि हर महीने वैकेंसी आने के बाद भी पोस्ट बढ़ते रहते हैं, तो ऐसा ना सोचिए कि 10,000 पदों पर ही भर्ती आएगी। अब एसएससी ये भर्ती कब निकाले वो एसएससी के ऊपर है, क्योंकि अभी तक कैलेंडर जारी होगा तो उसमें ये भर्ती आपको देखने को मिल जाएगी कि कब तक आ रही है। अब यहाँ पर हम बात करते हैं उस नोटिस के बारे में, वो नोटिस सही है या फिर गलत है। अगर वो नोटिस सही है तो ये बत्तीस हज़ार वैकेंसी कब तक आएगी। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, अगर आप इस भर्ती की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि भर्ती तो बहुत ही जल्द देखने को मिल जाएगी, तो इसकी तैयारी आप करते रहिए, तैयारी को ना छोड़िए क्योंकि आपके हाथ में तैयारी करना है। आप अभी से तैयारी करेंगे तब जाकर रैंक ला पाएंगे और एसएसएफ में अपनी चॉइस निश्चित कर पाएंगे। तो आप लोग अभी से तैयारी में जुट जाइए क्योंकि ये पुलिस की वैकेंसी नहीं है, ये जीडी की है, हर साल तो आती है।
एक साल का डिफरेंस देखने को मिल सकता है। अभी कब तक आएगी उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो आप लोग इसकी तैयारी करते रहिए और इसकी तैयारी के लिए बेस्ट बुक के बारे में बात करें तो आपको चक्षु पब्लिकेशन की मिल जाती है, क्योंकि ये बुक स्पेशल SSC GD के लिए फुल डेडिकेटेड बुक है। जिन्होंने भी पिछली भर्ती में इस बुक के जरिए तैयारी किया उन्होंने निश्चित ही अपने सफलता को श्योर किया। तो इस बुक के जरिए आप इस भर्ती में सिलेक्शन ले पाएंगे, क्योंकि इसमें जो भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा, जो भी आपके एग्जाम का पैटर्न है, तो संपूर्ण सिलेबस के बेस पर इसे कवर किया गया है। एक ही बुक में संपूर्ण सिलेबस आपको कवर किया हुआ मिल जाएगा। फुल कंसेप्ट के साथ आपको इसका स्टडी गाइड मिल जाएगा, तो इसे आप बाई कर लीजिएगा। और प्रीवियस ईयर में जितने भी क्वेश्चन आए हैं तो इस बुक में उन सभी क्वेश्चन को भी कवर किया गया है हर एक शिफ्ट का, तो इसे आप बाई कर लीजिएगा। और इसका प्रैक्टिस सेट भी आता है जिसके जरिए आप प्रैक्टिस करके अपने कॉन्फिडेंस को बूस्ट कर सकते हैं और अपने एग्जाम में अच्छा स्कोर कर सकते हैं। तो बुक एंड प्रैक्टिस को बाई कर लीजिएगा, दोनों का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बहुत ही मिनिमम प्राइस में ये आपको अवेलेबल हो जाएगा। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, हमने ऑफिशियल तो आपको बता दिया 5 जून तक का जो अपडेट था कि 10,000 वैकेंसी ही इंटीमेट की गई है। 5 जून तक का वो डेटा था कि 2024 की भर्ती आएगी। अब देखिए क्या ये 2023 की भर्ती सही है या फिर नहीं। देखिए अगर 2023 की भर्ती आती है तब हो सकता है कि 25 से 30 हज़ार ही वैकेंसी देखने को मिले। और इस नोटिस के बारे में बात करें, ये नोटिस सही है या फिर गलत है ये नहीं पता है, क्योंकि ये ग्रुप में आया है, किसी ऑफिशियल वेबसाइट पर नहीं आया है। ऑफिशियल क्या अपडेट था वो हमने आपको बता दिया। बाकी ये नोटिस सही है या फिर नहीं आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा, आपको क्या लगता है ये नोटिस सही है, क्या 2023 की भर्ती आएगी या फिर नहीं। क्योंकि आरटीआई हमने लगाया था तो उसमें बताया था कि 23 में नहीं आएगी, 24 की वैकेंसी आएगी। अब 24 की वैकेंसी कब तक आए वो वही जाने। देखिए अगर 2024 की वैकेंसी आए तो हमें ये उम्मीद है कि वैकेंसी मार्च तक देखने को मिलेगी। अगर वो जो आरटीआई का रिप्लाई हमने दिया था आपको, अगर वो सही है, अगर उसके अकॉर्डिंग वैकेंसी 2024 की आई SSC GD भर्ती 2024, तो वो आपको मार्च तक देखने को मिलेगा। उससे पहले उम्मीद बहुत ही कम है। और बहुत सारे लोग कहेंगे क्या दस ही हज़ार आएगा, नहीं दस हज़ार नहीं आएगा। आप ये मान के चलिए कि चालीस हज़ार प्लस ही आएगा, क्योंकि जो एक लाख उनतीस हज़ार सी आर पी एफ के पद खाली हैं वो भी तो उसमें ऐड करेंगे, कुछ ना कुछ पोस्ट तो ऐड करेंगे। तो आप ये मान के चलिए कि वैकेंसी आएगी तो चालीस पचास हज़ार ही आएगी। और 2023 की भर्ती ना आकर अगर 2024 की भर्ती आती है तो आप ये मान के चलिए कि मार्च तक जारी होगी। और अगर ये नोटिस सही है 2023 की वैकेंसी आती है, फिर तो आप ये मान के चलिए कि नवंबर दिसंबर तक ये भर्ती आपको देखने को मिल सकती है। देखिए अभी कैलेंडर अपडेट होगा, शायद सितंबर में कैलेंडर एसएससी का अपडेट हो जाए, क्योंकि अक्टूबर तक जो है वैकेंसी दी है एसएससी ने कि अक्टूबर तक कौन सी भर्ती आनी है। अक्टूबर के बाद भर्ती का अपडेट इन्होंने नहीं किया है, तो आप ये मान के चलिए कि सितंबर लास्ट तक एसएससी का कैलेंडर शायद एक बार अपडेट हो जाएगा। अब कैलेंडर अपडेट होगा तो उसमें आपको कांस्टेबल जीडी की भर्ती देखने को मिलेगी, क्योंकि एसएससी के पास तो कुछ ना कुछ पोस्ट का अप्रूवल मिला है, तो वो अपना जो है पोस्ट निकालेगा, कैलेंडर में उसे अपडेट करेगा। तो आप ये मान के चलिए कि अगर तेईस की वैकेंसी आती है तो नवंबर दिसंबर तक देखने को मिल जाएगी। अगर 2024 वाली वैकेंसी आती है, जो मेरे अकॉर्डिंग सही लग रहा है कि तेईस में नहीं आएगा, चौबीस में उम्मीद ज़्यादा है, तो आप ये मान के चलिए कि मार्च तक वैकेंसी आएगी। बाकी अभी मैं एक आरटीआई लगा दूंगा कि अभी तक कितने पोस्ट अपडेट हुए हैं जो कि एसएससी को दिए गए हैं, अगर आरटीआई में ये जवाब आता है तो आप मान के चलिए कि ये जो है नोटिस सही है, तो वो मैं आरटीआई लगा के कंफर्म कर लूँगा। आप लोग निश्चित रहें, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, सही जानकारी यहाँ से आपको मिल जाएगी। तो चलिए बाकी आप तैयारी करते रहिए, जो भी ऑफिशियल अपडेट था मैं आपको बता दिया हूँ। बाकी अस्सी हज़ार वैकेंसी ये सब ऐसा कुछ भी नहीं आएगा, ये सब फर्जी है। जो एक लाख उनतीस हज़ार उन्होंने दिया है, धीरे धीरे करके ये पोस्ट को भरेंगे। चलिए बाकी कोई डाउट है कमेंट कर दीजिएगा, तैयारी करते रहिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तब तक के लिए जय हिंद।